हेई गाइज वेलकम तो अभीनी आटो व्लॉग्स आज मैं लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए एक अपडेट जो कि है आल नियू स्कॉर्पयर 2020 के बारे में मैं आपको बता दू स्कॉर्पयर 2020 B.S.6 compliant engine के साथ, लॉँच हो चुकी है बागए उसके आपको अपेरिंस पेरिंस और उसके लोक्स के बंदर कोई भी चेंज़ देखने लिए नहीं मिलेंगे वहीं इसके अंदर एंजिन के अध्र चैंज किय गए है और वहीं इसके वेरेंट को भी चेंज कर दिये गया है अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को अब भी सब्सक्राइब कर लो क्योंकि डेली में आप लोग के साथ लेकि नियू रव्यू उप्लोड करता है रहता है अला कि Scorpio का नियू वर्जिन है वो 2021 तक आपको फेसलिफ्ट देखने के लिए मिल सकता है वहीं अभी जो इसके अपडेट आई है वो यह अपडेट आई है कि इसके अंदर अब आपको मिलेगा अल नियू BS6 compliant engine with 2.2 liter 4 cylinder MOC diesel engine जो कि आपको प्रेड्यूस करता है 140 bhp की power and 320 Nm का torque वहीं इसके अंदर आपको automatic और जो 4 wheel drive के options थे variants वो इसकंटिन्यूड कर दिये गया है वो अब आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे सिर्फ आपको इस बार manual variants ही देखने के लिए मिलेंगे अगर मैं launch date के बात करूँ तो coming weeks के अंदर आपको देखने के लिए market के अंदर मिल जाएगी launch हो चुक है बट due to coronavirus इसको आप अभी market के अंदर नहीं देख सकते हैं एक दो मेने के अंदर आप इसको market के अंदर देख पाएंगे वह अगर मैं इसके variants के बात करूँ तो total आपको 4 variants के अंदर देखने के लिए मिलेगी S5, S7, S9, S11 S5 जो वो base variant है और S11 वो top variant है S5 में सिर्फ आपको मिलेगा 5-speed manual transmission S7, S9 और S11 के अंदर आपको 6-speed manual transmission मिलेगा सो यह मैं आपको चार्ट के थू दिखा रहा हूं आप यहां पर समझ लेना 7, 8 और 9-seater आपको सारे ही 4 variants के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे Automatic और 4-wheel drive के options इस बाद डिसकंटिन्यूट कर दिए गया है जो कि मैं आपके साथ already shared कर चुका हूं So guys, यह था कोछ छोटा सा update about all new Mahindra Scorpio 2020 with BS6 compliant engine जो की launch हो चुकी है इसकी जो pricing जैसी आजएगी वह भी मैं आप लोगता share सभरू कर दोगा वीडियो को भी लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेल ते नेक्स टूडियो में तिल देन टेक केर बाबाई